नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे youtube channel Sampurna gyan में। आज है दिनांक 28 नवंबर और आज हम लोग देखेंगे आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में और उससे जुड़े महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को दबा देंगे और इस वीडियो का Pdf link आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे। लास्ट में आप सभी से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शॉटगन शूटिंग चैंपियनशिप में संग्राम दहिया और वर्षा वर्मा ने कौन सा पदक जीता? Which medal won by Sangram Dahiya and Varsha Verma in national shotgun shooting championship? इसका सही उत्तर है स्वर्ण पदक। आपको बता दें इसका तिरसठवां एडिशन जिसका आयोजन न्यू दिल्ली में 25 नवंबर को किया गया था। संग्राम दहिया जो हरियाणा के रहने वाले हैं, इन्होंने 150 में से 150 में से 142 टारगेट पे शूट किए, जिससे यह former world champion Ankur Mittal, Ankur Mittal को भी पछाड़ दिया। अब बता दें वर्षा वर्मा जो मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जो महिला श्रेणी में गोल्ड मेडल जीता। साथ में मनीषा कीर ने सिल्वर मेडल जीता। मनीषा कीर ने सिल्वर मेडल जीता। चलते हैं आज के दूसरे क्वेश्चन की तरफ। आज का दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के अग्निशमन विशेषज्ञों के प्रतिनिधिमंडल ने मुंबई का दौरा किया? Which country fire expert delegation visited Mumbai recently? इसका सही उत्तर है इजरायल। इजरायल के फायर एक्सटिंग्विशर सर्विस का नाम है Israel National Fire and Rescue Department. यह यहाँ मुंबई की दलकम दमकल कर्मियों के लिए विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम पर चर्चा करने आई है। यह प्रशिक्षण 3 दिवसीय, जिसमें दोनों देशों के फायर एक्सपर्ट और दमकल कर्मियों के काबिलियत को बढ़ाया जाएगा। चलते हैं आज के तीसरे क्वेश्चन की तरफ। एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारतीय तीरंदाजों ने कौन सा पदक जीता? Which medal won by Indian archers in Asian archery championship? इसका सही उत्तर है कांस्य पदक, ब्रॉन्ज मेडल, जिसमें अतानु दास ने 3 ब्रॉन्ज मेडल और दीपिका कुमारी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता, जिसका आयोजन 25 नवंबर को बैंकॉक थाईलैंड में किया गया था, जिसका आयोजन वर्ल्ड आर्चरी एशिया द्वारा किया जाता है। यह चैंपियनशिप हर 2 साल पर मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत 2001 में हुई थी। चलते हैं आज के चौथे क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय दूध दिवस किस दिन मनाया जाता है? National milk day celebrated on which day? इसका सही उत्तर है 26 नवंबर। आपको बता दें 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे के रूप में मनाया जाता है, जिसकी स्थापना नेशनल मिल्क डे की स्थापना या शुरुआत 2014 में food and agriculture organisation, national dairy development board और द इंडियन डेयरी एसोसिएशन और 22 राज्यों के डेयरी फेडरेशन के स्वीकृति से किया गया। यह दिवस डॉक्टर वर्गीस कुरियन, जो father of Indian white revolution से जाने जाते हैं, इनके जन्मदिवस पर मनाया जाता है। चलते हैं आज के पांचवें क्वेश्चन की तरफ। आज का पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया? Which satellite launched by ISRO recently? इसका सही उत्तर है कार्टोसैट 3। यह missile Satish Dhawan space centre SHAR Sriharikota से 27 नवंबर को लॉन्च किया गया। यह missile P S L V C forty seven rocket द्वारा प्रक्षेपण किया गया। कार्टोसैट 3 सैटेलाइट तीसरी पीढ़ी का फुर्तीला उन्नत सैटेलाइट है, जिसमें उच्च रेजोल्यूशन इमेजिंग क्षमता होती है। इसके साथ ही संयुक्त राज्य अमेरिका का 13 कमर्शियल नैनो सैटेलाइट्स को भी लॉन्च किया गया। चलते हैं आज के छठे क्वेश्चन की तरफ। सैन्य साहित्य उत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित किया जाना है? Which edition of military literature festival to be held? इसका सही उत्तर है थर्ड, जिसका आयोजन 13 दिसंबर 2019 को चंडीगढ़ में किया जाएगा, जिसका अनावरण भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा किया जाएगा। इस अवसर पर प्रख्यात रक्षा और साहित्यिक लेखकों की 10 पुस्तकों का भी अनावरण किया जाएगा। चलते हैं आज के सातवें क्वेश्चन की तरफ। आज का सातवां क्वेश्चन है, किस शहर ने भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन नंबर शुरू किया? Which city launch a anti corruption helpline number? इसका सही उत्तर है प्रयागराज, जिसे पहले इलाहाबाद नाम से जाना जाता था। वहाँ की पुलिस ने यह हेल्पलाइन नंबर शुरू किया, जिस पे लोग अपने कंप्लेंट को दर्ज करा सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर है nine three six nine double eight seven double two one. चलते हैं आज के आठवें क्वेश्चन की तरफ। इटावा शेर सफारी का उद्घाटन किस राज्य में हुआ? Etawah lion safari inaugurated in which state? इसका सही उत्तर है उत्तर प्रदेश, जिसका इनॉग्रेशन 24 नवंबर को वहां के वन मंत्री दारा सिंह चौहान द्वारा किया गया है। आपको बता दें, दारा सिंह चौहान भारतीय जनता पार्टी के विधायक मंत्री हैं। चलते हैं आज के नौवें क्वेश्चन की तरफ। आज का नौवां क्वेश्चन है, किस कंपनी ने सी शटल कार्यक्रम शुरू किया? Which company launch sea shuttle programme? इसका सही उत्तर है इन्फोसिस। इस प्रोग्राम के तहत हैदराबाद में महिलाओं के लिए एक विशेष बस सेवा शुरू की गई है, जिसका अनावरण पोचाराम विलेज घटकेसर में 25 नवंबर को किया गया। चलते हैं आज के दसवें क्वेश्चन की तरफ। तीन दिन की कॉमनवेल्थ युवा संसद किस शहर में शुरू हुई? Three day Commonwealth Youth Parliament begin in which city? इसका सही उत्तर है दिल्ली, जिसकी शुरुआत 25 नवंबर से हुई है, जिसमें 24 कॉमनवेल्थ देशों से लगभग सैंतालीस प्रतिभागी भाग लेंगे, जिसमें Lok Sabha speaker Om Birla chief guest रूप के आएंगे। यह पहली बार है कि एक भारतीय विधानमंडल ने आम युवा संसद की मेजबानी की है। चलते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? When is the Indian Navy Day celebrated? इसका पहला ऑप्शन है पंद्रह जनवरी, दूसरा ऑप्शन है आठ अक्टूबर, तीसरा ऑप्शन है चार दिसंबर और चौथा ऑप्शन है छब्बीस नवंबर। इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है।